वीट्स हो, एक लास। अलास वीडियो में पढ़ाता human and human-made resources वोगया था मथी आज माशनी टॉपक है वोए conservation of resources and sustainable development conservation of resources थे आपको क्या समीछाता है? किसी पीछ चीज को आने वाले समय के लिए conserve कर एक conservation जो पता है कि समय के साद़ इसे हम बचाने के लिए एक प्लेस बनाते हैं जहां पर उसकी एक संदेखभाग की जाती है उसकी कहते है इसकी कंजरवेशन एक्जामपल आपने सुना है वाइलाइफ पोड जो कंजरवेशन होती है टाइगर बनाय हुए है संकुरीज है की यह सब क्या है इसकी एक्जामपली ही खितव हो रहे जिए ओंपल के लोगों ने आसम एक आजरवेश्नल reserved पार्फ बुनाया गिया फिर चोंटाविवेशन है एक आपकोम जहां 반 पीर आपने ऐसे हमारे देश को develop करना कि उसकी जो आसपासी को चीज़ उसको बिना harm किये develop करना उसे क्या लाता है sustainable development यह आपकी रखनेशन प्राइशन पर सकती है डासपे resources without damaging the environment is known as sustainable development यह आपको मैं शौर्ट पर गतरा है अब हम आगे इसकी बारे में चानेगे conservation of resources में आपको first दिया हुआ है कि हमें कैसे अपने आगारासपा देश्यू conserve रखना चाहिए कैसे resources को बचाना चाहिए ताकि आने वादे सालों में वह हमें अवे अवे इसली होग भाए सब्सक्राइब हो जाएगे forest कम हो जाएगे तो इससे बचाने के लिए क्या कर सकते है limiting their use सबसे पहले उनका use कम करना शुरू करें recycling and reusing them उन्हें जैसे यह आपको 3 RS formulas होता है यह formula बनाया आज के राएं पे जिसके हम क्या करें किसी बचीज को recycle recycle यानि उसको दुबारा से use करने के लायक reuse उसे बार में use करें जब तक कि उसे use करें फिर reduce reduce means होता है हमें किसी चीज को use करना कम करना पड़ेगा जितनी जर्बच है उतना ही है जैसे कि पानी हो गया हम पानी के tap को on रखते है जिसे क्या हो रहा है उसको क्या हो रहा है वैसे हमें reduce करना है जितनी जितनी आवशकता है इतनी ही चीज़े लें घर पे भी आप एक्से सामान रखते हैं कि यह हो जाएगा तुम हो जाएगा लेकिन यह सब ठीक है लेकिन क्या है आपकी कारड़ में जाएगा है तो आप ऐसे सामान भी आप लेक करें पिर क्या है आगे educating people how to conserve available resources लोगों को जादा से जादा यह ज्यान दें आप उनको सिक्षिट कीजिए इस बारे में कि आपको कैसे इस चीज़ को इस्तिमाल करना है और इन सब को बचाना नहीं इन सब की बारे में जादारी सको दें minimizing their wastage waste करना कम कर दें खाना जितना अवशित्ता है उतना ही बनाना उससे जादा आप उसको waste ना करें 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 लोग उतने शादिस कर आप जाते हैं प्लेश में खाना छोड़कर आजाते हैं यह क्या हो रहाएकर नएश्टो रहा है कितने से खाने पर कितने लोगों मिठ सकती है आपको मद़ भी आप लुक करते हैं यह जाएब यह सारे क्या है वाद डिवरे इछमपल यह कोई नए चीज़ तरह ही रहा है यह समें आप गाइफ टाइड में देख रहे हो अपने आसपासी में Sustainable Development में आये तो Sustainable Development क्यों जल्दी है क्योंकि आजकर हम अपने स्वार्ट के लिए लोगों तूसरें को हानी पुछाने में बिल्कुल कताते नहीं है यह आज सर आप सबकी Nature में ठाचुका है हमें Future Generations के लिए बढ़ना है आगे बढ़कर कुछ अच्छा करना है अच्छी अच्छी आओ Facilities, Technologies, Develop करनी है बढ़ अपने Nature को हाम बिना की हाम करके हम किसी को भी कुछ अच्छा पा नहीं सकते इसलिए हमें क्या करना है अच्छे से डाप्लेट करना है बड किसी भी चीज को किसी भी Nature को हाम नहीं करना है जो इसकी Sustainable Development है वो इसलिए इंपॉर्डन है क्योंकि यह लोग किसी भी चीज को हाम करने के फील्ड में नहीं चाहेंगे इस अच्छे से डाप्लेट करते है ठीक है तो इन लोगों में इसमें क्या लिया है कि हो सबता है तो लैड का हो सॉल का हो वाटर का हो किसी भी चीज का हो आपको हमें शाय सही प्रॉपर रॉपर रूपर उस करना चाहिए तो उसकिर हमें कॉंसिस्ट एक्स फॉलो करने हैं या आपे कुछ steps दिये हुए है डिप्लेशन क्या होता है? यहापे आपको डिप्लेशन वर्ड दिलेगा तो आप यह खुद सर्च करेंगे, आपका लेक्स ट्राइ फोर का वह थर्ड आंसर भी है ठीक है डिप्लेशन सर्च करके खुद लिखेंगे तो डिप्लेशन आपका वर्ड होता है आजका वी मस्ट फॉलो यह सर्टें टूल से जब फॉलो करने चाहिए और रिप्लेशन शुट बी उसे इन असुस्टेनेबल मैना चितने भी रिनुवेबल रिसोर्स है रिनुवेबल यानी जिनने हम दोबारा पा सकते हैं फिर भी उने क्या करवा साही सिमागोग दिप्लेशन आप नीशोर रिसोर्स शुट बी मिनिमाइस्ट चितने हम नेशोर्स उसको बर्बाद करने हैं उसे कम से कम करज कीजिए जिसे हमें आने वाले वक्ते हो प्रोवाइडों से दे वेराइट स्पिसीस और लिविट अर्डिनिस्म शुट बी कंसर्व्ड हाज जो स्पिसीस है जो लिवलब्तों जारी हों सब को हमें बचाना है नैच्रल एंवाउमेंट शुट नाट बी हांग हम नैच्रल एंवाउमेंट को हांग नहीं करना है हमें एंवाउमेंट की बचाव के लिए जाल सब एंग्यों हो गया कोई जो कमिनीटीस के बारे में सोचती है जागू करते लोगों को उसे साथ में जुड़कर हमें भी इसमें पाइटिसिपेट करना चाहिए हो लोगों को जागव करना चाहिए अब आपको यह आपर एक लेक्रियर डीक्तर की फिक दी हुई है वो डिजीन वाद प्रोशन आप रीड करनेंगे फिर आज हम आपको यह फ्लेच राए फोर पे पाइव आंसर है पाँच के पाँच आपके लिए हुए है आपको कहीं नहीं चाना है सिर्फ डिप्लेशन वादा सर्च करना है फॉस्ट है सब्सक्राइब को समझाना है कि आपको पर पेज नबर एक पे मिल जाएगा सेकेंड आज़र है ओवर उस करने से क्या होगा तो वह चीज खतम हो जाएगे तो वह वादा आज़र आपको मिल जाएगा पेज नबर एक पे जो सिस्टिवल डेवल्मेंट फिगर है उसकी नीचे वाला जो पैड़ा है मिस्यूज और ओवर उस से क्या होता ये प्र उस ने समझाया है एनवाउमेंट पे कुछ चीज करता हुजाएगे अगर उसको misuse करेंगे और जादा उसके करेंगे फिर है deflection तो आप सर्च करेंगे फिर फोर्त आँसर है हम कैसे deflection how can the resources to be saved from deflection deflection से बरबार होने से हम अपने तो कैसे बचा सकते है तो मैंने आपको आपको पूरे लिख सकते हैं इसके development में पिर आएगा फिफ्टवाला अंसर फिफ्टवाला है दो पेस्ट बताना है विसोंसी कंजर्ब करने के लिए तो आप यह वाले ले सकते हैं पूरें पर आपको प्रश्राइशन के लिए हुए जिसके बिना हम अपनी लाइफ को आगे बनाने सकते हैं तो resources.com में इकने 3 categories में divided किया था 3 categories में में क्या क्या आया था natural resources, human-made resources और humans यह थी क्या है? main resources है जिसके बिना जो साइकर हो रुप जाएगी आगे ने बढ़बाएगी natural resources क्या होता है? human resources जो human दवारा बनाए जाए एक से एक quality हो टेखनोजी के दवारा तो वो human resources में आता है और human made जो human ने बनाया है ठीक है? वो आगया human resources में humans और आपको यहां पे I.I.M.H. यूपर करके एक बहुत interesting सा point दिया रहता है यहां पे आपको एक work दिया हुआ है पेले आप चालते हैं beyond our borders हमारे borders के बाहर ऐसा कौन है जो यह इस चीजों के लिए बहुत जाला चाग्रुक है आप हों को चाग्रुक कर रहा है healthier who have worked for the geological healthier ideology का नाम है जो Geological Society of London JSL वहां पर काम करती है वहां की head of marine है जो fresh water conservation पे भ्याल देती है उनका काम क्या है उनका काम यह है कि वह लोगों को इसकी बारे बिजाजने सब जागू करती है कि वह marine life यानि सबुद्र की बार जो जीजन्तियों उनको बचाएं आगे उनका बहुत जादा इसमार होता है ऐसे लगी और इनकी जो यह project है इसको award भी मिले है बहुत सारे currently यह अभी कहा है इननने start किया था यह initiative 1995 में और अभी तक यह continue कर रहे हैं तो इनका काम क्या है इनका काम है कि जो fishing net यह use करते हैं लोग उनको यह recycle करती है मतलब दूसरे चीजों में जाग भी तक कि फिर से use हो जाया आपको पता है कि fishing बहुत बड़ा employment है अपने इंडिया में भी है और बाहर की जेशों में भी बहुत बड़ा wastage का कारण भी बनता है कि पाने में बहुत कुछ हम फेग जेते हैं तो यह सारा रूनोंने साफ करने का इन्होंने जिर्मा उठाया इनका नाम है healthier अब आपको कुछ काम दे जा रहा है को आपको करना है investigate the impact of human activities in deplanting the natural resources in your local community create a scrapbook of one local environmental issue using आपको क्या करना है आपको इस scrapbook करी ली है scrapbook में आपको अपने according और जो आपको लगता है कि बाहर गिलत गुरा है उस point को आपको उठाना है अब उसको ऐसा उठाना है जैसे तरह उठाये कि आपकर कंदरी का बहुत है वेस्टेज बहुत है वेस्टेज को point उठाना है newspaper होगया magazines होगया वो सारू का use करकि आपको उस topic पे लोगको जादू करने के लिए अच्छा सा matter तयार करें ठीक एक matter अच्छा से बनाकर ready करना है एक आप खुद ही करें एक अच्छा सा topic को चुने और उसके उपार जटी भी आपको चीजे उसके दोसर मिले उन सबको लगा रहें और उसको एक तगड़ा प्रेजेशन ऐसी एक प्रेजेशन बनाने आपको फिर यहां मना आपको प्रेक्टिस बुक में इच अप्र अच्छ को फतर हो गया है इसके बाद कंट्री कैसे डवलप होगी डवल कंट्री में क्या-क्या सुधार आईगे तो वो मने आपको लिख दिया रहा है आपको जस्ट नोट करना है बाई मुझे थाय टेट्नोजी होगी का स्टेवल गवर्मेंट änday गवर्मेंट साथ हमारी गवर्मेंट उस्पीफ मिल सिबीद रही अब आज काई में पे आपको आता रही गवर्मेंट गिल रही, फिर बंव रही, फिर बंवे खिल रही अगर हेसा वई लोग माँप बय पेले है क्योंकि डवलप कंट्री में ऐसा होता है, तो वहां तो को जिसकर देंगे, फिर गोट पैंकिक फैसिलिटीज, लोगों को अच्छे मैंदी फैसिलिटीज मिलेगी, क्योंकि हाइटेक हो रहा है, हाइटेक हुआ, तो महां पर सिक्यॉरिटी भी अब्वेस नि पढ़ेगी, पी अब इडिया में पी प्रॉब्लम्स है, कि कोने-पोली तक लेकिसिजी और वाटर सप्लाइ ने जगे, बहुत ही बेसिक नीड है, इंसान की, वो तक उन्हें नहीं मिल रही है, तो अगर हाइटेक साफिक करेगी इस्तमाल, तो हम यह सब चीजे भी अच्छी से सप्लाइए, पूरे एक देश शर्क होने में कर पाने है, तो सुरेट्स यहां मैं आचका चैटर कम्प्लीट हो गया, प्रेक्टिस बुक और पोल्स बुक, दोनो आप चैटर नम्बर बन कम्प्लीट कर लेंगे, I am going to take test, अब आपका test कम होगा, कि मैं आपको अगले वीडियो में बचा और दी लोते में आपका कर देश के उना हात बलादी